हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका all PDF notes चैनल में। आज का हमारा टॉपिक है मैथमेटिक्स का। यानी दोस्तों जिस एग्जाम के अंदर मैथ आती है उस एग्जाम के अंदर नॉर्मल मैथ की बात करें तो ये क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलते हैं। किसी भी एग्जाम के अंदर आप देख लीजिए कि मैथ आती है उस एग्जाम के अंदर इस टाइप के क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेंगे। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है उससे पहले बता दें आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर ले, वीडियो लाइक जरूर कर ले, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो है वो इसी ट्रिक के माध्यम से आपको बताया जाएगा कि मैथ के जो क्वेश्चन है वो किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं आप छोटी छोटी ट्रिक लगा करके। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि किसी समय में पंद्रह व्यक्ति थे, उन्होंने एक दूसरे से हाथ मिलाए, तो बताओ मिलाए गए हाथों की संख्या है वो क्या है। तो हाथ जो हाथ मिलाए हैं उनकी संख्या निकालनी है और व्यक्ति कितने हैं, पंद्रह है। अब हमें क्या करना है कि x bracket बंद, ये ट्रिक है, x bracket बंद x minus one. अब x का मान है वो क्या रखना है दोस्तों, मैं बता दूं व्यक्ति का जो व्यक्ति है कुल व्यक्ति उनकी संख्या है वो है x। अब मान रखेंगे पंद्रह ब्रैकेट बंद पंद्रह माइनस वन क्या होगा, पंद्रह से एक घटा देंगे चौदह हो जाएगा, पंद्रह इंटू चौदह हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या आएगा दो सौ दस। करेक्ट आंसर इसका दो सौ दस रहेगा, क्योंकि हाथों की संख्या पूछी है दो सौ दस ही आएगी। अगले दो नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़े। दो नंबर क्वेश्चन है किसी समूह में एक दूसरे से कुल छह सौ बारह हाथ मिलाए गए तो समूह में कितने व्यक्ति थे। दोस्तों जो पिछला क्वेश्चन था उसका विपरीत क्वेश्चन यह रहेगा, क्योंकि इसमें हाथ पूछे हैं कितने, जो व्यक्ति है वो पूछे हैं कितने थे समूह के अंदर, लेकिन हाथ इसमें बता दिए छह सौ बारह हाथ मिलाए गए, तो हमें व्यक्तियों की संख्या निकालनी है। जस्ट ही हमें वही ट्रिक यूज करनी है, बराबर में हाथ रखना है कितनी बार मिलाए गए थे, और x bracket बंद x minus one रख देंगे, x का मान निकालना होगा हमें। तो देखिए छह सौ बराबर x का अंदर गुणा कराएंगे x स्क्वायर हो जाएगा, और x का एक से गुणा कराएंगे तो माइनस का x आ जाएगा। अब देखिए x के स्क्वायर माइनस x और जो छह सौ है वो इस तरह ले इस तरफ लेकर के आएंगे तो क्या आएगा, माइनस का हो जाएगा प्लस का है, तो x square minus x minus छः सौ बराबर में क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब छः सौ को ऐसी संख्याओं में तोड़ना है जो नज़दीक हो, और गुणा कराने पर क्या है छः सौ आई, और घटना घटाने पर क्या आई एक आई। तो देखिए x माइनस पच्चीस और x प्लस चौबीस दोनों ब्रैकेट के अंदर हैं, चौबीस को पच्चीस से गुणा कराएंगे तो क्या आएगा छह सौ आएगा। अब हमें क्या करना है कि x, अगर हम देखिए कि x प्लस चौबीस वाला ले आंकड़ा ले तो एक्स का मान क्या आएगा, माइनस का चौबीस आएगा। लेकिन माइनस में थोड़ी आती है, व्यक्ति होते हैं उनकी संख्या माइनस में नहीं आती है। अब हमें क्या लेना है, एक्स माइनस पच्चीस लेना है तो एक्स का मान क्या आएगा, पच्चीस आएगा। तो जस्ट इसका आंसर है वो हो जाएगा पच्चीस। पच्चीस व्यक्ति थे जि, जिन्होंने एक दूसरे से छह सौ बारह वो हाथ मिलाए थे। पहला क्वेश्चन था, उसका विपरीत क्वेश्चन है, तो आप जरा ध्यान से देखिए, जो इसका फैक्ट यानी जो क्वेश्चन की वास्तविकता है वो आपको समझ में आ जाती है, तो आप क्वेश्चन है वो बहुत ही कम समय में सोल्व कर लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि एक 200 मीटर ऊंचे खंभे पर एक बंदर एक दिन में छः मीटर चढ़ता है लेकिन चार मीटर फिसल जाता है, तो वह कितने दिनों में ऊपर चढ़ जाएगा। इसकी भी ट्रिक बता बताएंगे आपको कि एक दिन में कोई बंदर है वो छः मीटर चढ़ता है लेकिन छः चार मीटर फिसल जाता है, तो आप बता सकते हैं एक दिन में वह कितने मीटर चढ़ेगा, दो ही मीटर चढ़ेगा। कोई व्यक्ति मान लीजिए कि छः मीटर चढ़ता है, चार मीटर फिसल जाता है, तो वो एक दिन में दो ही मीटर चढ़ेगा। वास्तविक जो चढ़ाई है वो दो ही मीटर रहेगी। इसकी ट्रिक है एच माइनस सी बटा जे प्लस वन। एच का मतलब हो गया ऊंचाई, सी का मतलब हो गया कुल चढ़ाई, चढ़ता है वो सी है, और जे है वो वास्तविक चढ़ाई है। अब देखिए एच का मान रखता हूँ बीस माइनस छः बटा दो प्लस वन, ये जो सूत्र है इसमें मान रख देंगे, ठीक है। तो बीस माइनस छः बटा दो प्लस वन हो जाएगा, तो बीस में से छः गए क्या होगा चौदह, चौदह बटा दो प्लस वन, चौदह में दो का भाग देंगे तो क्या आएगा सात आएगा, सात प्लस एक हो जाएगा आठ दिन। तो इसका आंसर है वो क्या रहेगा आठ दिन। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा, अगला जो क्वेश्चन है वो है कि एक साठ मीटर गहरा कुआं है, उसमें एक बंदर गिर गया, यानी जो एक बंदर है वो साठ मीटर गहरे कुएं में गिर गया। अब वो क्या करता है, एक दिन में दस मीटर चढ़ता है लेकिन अगले दिन में तीन मीटर फिसल जाता है। क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़िए, वो अगले दिन तीन मीटर फिसलता है, नहीं कि उसी दिन तीन मीटर फिसलता है। पिछले जो क्वेश्चन में था वो एक ही दिन में चढ़ता था, एक दिन में फिसलता था, लेकिन इसमें अगले दिन फिसलता है और पहले दिन चढ़ता है, तो दो दिन लग गए ना वास्तविक चढ़ाई के लिए। तो कितने दिन चढ़ने में लगेंगे ऊपर, तो मैं आपको बता दूं वास्तविक चढ़ाई दो दिन में क्या होगी, दस माइनस तीन यानी सात मीटर हो जाएगी, और जो कुल गहराई है वो क्या है साठ मीटर है। अब देखिए कि सोलह दिन में वो कितना मीटर चढ़ेगा, सोलह मीटर में सोलह दिन में सॉरी सोलह दिन में छप्पन मीटर चढ़ेगा, यानी दो दिन में क्या चढ़ता है सात मीटर चढ़ता है, तो सोलह दिन में छप्पन मीटर ही चढ़ेगा। अब बच गई दूरी है वो कितनी है, चार मीटर है, साठ में से छप्पन घटा देंगे चार मीटर बच जाएगा। चार मीटर चढ़ता है वो दस, जो दस मीटर चढ़ता है एक दिन में और चार मीटर चढ़नी है चार बटा दस हो जाएगा और सोलह दिन में छप्पन मीटर चढ़ गया। अब सोलह प्लस चार बटा दस जुड़ जाएगा तो क्या आएगा, सोलह से ही चार बटा दस हो जाएगा, यानी दो बटा पाँच हो जाएगा, सोलह से ही दो बटा पाँच, यानी जो बंदर है वो सत्तरवें दिन सत्तरवें दिन है वो ऊपर चढ़ पाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा सत्तरवें दिन। अगला जो क्वेश्चन रहेगा कि दो की घात पचास का आधा क्या होगा। ट्रिक से करेंगे दोस्तों कि दो की घात पचास है उसका आधा करना है। आधा करने के लिए हमें क्या करते हैं, एक बटा दो लगाते हैं, तो इसके भी एक बटा दो लगा दीजिए। दो की घात पचास बटा एक बटा दो यानी दो की घात एक लगा देंगे। अब जिसके आधार समान हो तो घातें हैं वो बट्टा के अंदर होती है, वो घट जाती है। तो जो आधार है वो सेम रह गया दो और पचास जो नीचे दो की घात एक है वो पचास में से एक घट गई, तो दो की घात क्या हो गई, उनचास, यानी एक कम हो गई। तो दो की घात पचास का आधा क्या होगा, दो की घात उनचास। तो इसका आंसर है वो भी क्या होगा, दो की घात उनचास। अगला अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, यदि एक बंदूक 9 मीटर में सात गोलियां छोड़ती है तो वह एक घंटे में कितनी गोलियां छोड़ेगी। दोस्तों एक बंदूक है वो 9 मिनट में सात गोलियां छोड़ती हैं, लेकिन एक घंटे में कितनी गोलियां छोड़ेगी। अब आपको बता दें कि पहली गोली छोड़ेगी तो कोई टाइम थोड़ी लगेगा, तो 9 मिनट में कितनी गोलियां छोड़ेगी, छः ही गोलियां छोड़ेगी। अब देखिए कि 9 मिनट में छः गोलियां छोड़ती है तो एक मिनट में कितनी गोलियां छोड़ेगी, छः बटा नौ हो जाएगा, यानी नौ है वो छः के बट्टा में चला जाएगा। एक मिनट में छः बटा नौ गोलियां छोड़ती हैं। ध्यान रखिए कि जो पहली गोली छोड़ी है उसमें टाइम नहीं लगता है, सिर्फ क्वेश्चन को इतना ही ध्यान रखना है जो बंदा नहीं पढ़ता है, अगर वो नहीं पढ़ के जाता है तो वो इस, इस क्वेश्चन को नहीं कर पाता है, क्योंकि उनकी कॉन्सेप्ट है वो समझ में नहीं आया होता है कि वो सिर्फ ये करता है नौ मिनट में सात गोलियां छोड़ता है, नहीं कि उसे ये समझ में आता है कि छः ही गोलियां छोड़ता है। तो आप इस ट्रिक को ध्यान रखिए कि छः ही गोलियां छोड़ता है। एक मिनट में छः बटा नौ गोलियां छोड़ता है तो साठ मिनट में कितना छोड़ेगा, यानी एक घंटा हो जाएगा साठ मिनट में। तो छः बटा नौ इंटू साठ प्लस में एक वो गोली जोड़ देनी है, गोलियां पूछी है तो एक गोली जोड़ देनी है जिसमें टाइम नहीं लगता है। तो छः बटा नौ इंटू साठ क्या आएगा, चालीस आएगा, सरल करेंगे तो, और प्लस में क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो टोटल गोलियां कितनी छोड़ेगा, इकचालीस गोलियां। यानी दोस्तों वो बंदूक छः नौ मिनट में सात गोलियां छोड़ती हैं तो एक घंटे में इकतालीस गोलियां छोड़ेगी। ये इसका आंसर होगा। क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बता दें। नेक्स्ट वीडियो किस तरह के क्वेश्चन पर बनाना है वो भी कमेंट में ज़रूर बता दें। वीडियो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। थैंक यू, धन्यवाद।